सभी को हमारा प्यार भरा नमस्कार। आज मैं आपके लिए कोई कहानी नहीं लाई हूँ और ना ही कोई कविता। आज तो मैं आपके लिए लाई हूँ करंट अफेयर्स। क्या बात है, आप लोग थोड़ा आश्चर्य में आ गए। आपको लग रहा है क्या मैंने कोई न्यूज़ चैनल खोल लिया है? जी नहीं, ऐसी बिल्कुल भी कोई बात नहीं है। मैं तो कुछ बहुत ज़्यादा लेटेस्ट न्यूज़ के बारे में बात करना चाहती हूँ आपके साथ। मगर वो ऐसी क्या खास बात है? ज़रूर कोई खास बात तो होगी। चलिए मैं आपको इसका क्लू देती हूँ। ये एक बहुत ही महान प्रतिमा की बात है जिसका उद्घाटन 5 फरवरी को किया जा रहा है। और ये प्रतिमा कोई ऐसी वैसी नहीं है, इसमें ढेर सारी खासियत है। सबसे बड़ी बात, ये दुनिया की सेकेंड लार्जेस्ट स्टैचू है जिसकी हाइट है 216 फीट। इसके चारों ओर 108 मंदिर हैं। इसको बनाने में लगभग 1400 करोड़ का खर्च हुआ है और इसको बनवाने में 120 किलो सोने का इस्तेमाल किया गया है, गोल्ड का इस्तेमाल किया गया है। ये पंच लौह से बनी हुई है। अब मन में सवाल उठ रहा होगा कि इसमें 120 किलो सोना क्यों? क्योंकि यह प्रतिमा उस महान व्यक्ति की है जिसकी आयु 120 वर्ष की थी। 120 साल वो इस धरती पर थे। तो है ना बहुत सारी आश्चर्यचकित बातें। एक और इम्पॉर्टेंट बात, ये क्लू सबसे इम्पॉर्टेंट है कि इसकी स्थापना कहाँ की जा रही है, कहाँ पर इसका उद्घाटन हो रहा है। ये हो रहा है हैदराबाद के पास एक जगह है रामनगर, वहाँ पर। अब तक तो हमारे बहुत सारे बच्चों को पता ही चल गया होगा कि मैं किसकी बात कर रही हूँ। चलिए फिर भी मैं बताती हूँ। ये है Statue of Equality, यानी कि रामानुजाचार्य की। तो है ना करंट न्यूज़ और बहुत सारी इंफॉर्मेशन। हमारे बच्चे वैसे तो करंट न्यूज़ से काफ़ी परिचित रहते हैं, उसके बारे में जानते भी हैं, मगर हमारी शिक्षा पद्धति ऐसी है कि हमने अपने इतिहास में कभी नहीं पढ़ा ये सारी चीज़ें। इसमें हमारे बच्चों का कोई दोष नहीं है, इसमें दोष है हमारी शिक्षा पद्धति के, जो कि गुरुकुल से कॉन्वेंट स्कूल बन गए। हम अपनी हम अपनी खूबियों को कम, अंग्रेज़ों के शासन को ज़्यादा जानने लगे। हम अपनी महानता भूल गए, अपनी हार को याद करने लगे। तो गलती तो किसी की नहीं है। इसीलिए शायद आज मैं अपने प्रधानमंत्री का तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ कि उनकी ये छोटी सी पहल हम सबको अपने पुराने तथ्यों से मिला रही है, जागरूक करा रही है। हमारे अंदर इतनी सारी विशेषताएं हैं। हमारी भारत भूमि जो है रत्नों की खान है, रत्नों की खान है, जिसका परिचय हमें अब हो रहा है। Thank you so much sir, आपके इनिशिएटिव के लिए, आपकी इस कार्य के लिए तहे दिल से मैं आपको धन्यवाद देती हूँ। अपने सारे बच्चों की तरफ से भी आपको बहुत बहुत धन्यवाद। अब हमारे बच्चों के मन में सवाल हो रहा होगा कि रामानुजाचार्य में आखिर ऐसी क्या खास बात थी, इतनी सारी बातें उनके लिए क्यों, इतना बड़ा मंदिर उनके लिए क्यों? रामानुजाचार्य के बारे में कहा जाता है कि ये एक विशाल जलाशय हैं जिसमें से समानता की वकालत करने वाली सभी धाराएं निकलती हैं। यह एक बहुत बड़ा ऐतिहासिक तथ्य है। रामानुजाचार्य जो एक बहुत बड़े फिलोसफर थे, राइटर थे और उन्होंने अपने समाज के लिए बहुत सारे काम करे। रामानुजाचार्य एक आध्यात्मिक क्रांतिकारी थे। वैदिक साहित्य के खजाने को, जी हाँ, वैदिक साहित्य के खजाने को आपने आम आदमी के दरवाजे तक पहुंचाया है। कहते हैं मीरा, कबीरदास, रामदास जैसे कई अन्य रहस्यवादी कवियों के लिए आप एक प्रेरणा का स्रोत थे। आपकी विचारधारा थी कि हमारी प्रकृति और उसके संसाधन जैसे जल, वायु, मिट्टी, पेड़ आदि पवित्र हैं और हमें इनका संरक्षण करना चाहिए। काश ये सारी बातें हम तभी समझ गए होते तो आज हमारे देश में पानी की समस्या ना होती, हमें स्वच्छ पानी मिलता, वायु में प्रदूषण ना होता, हमें शुद्ध हवा मिलती और हम बीमारियों से कोसों दूर रहते। रामानुजाचार्य ने बहुत सारे ग्रंथों की रचना करी और बहुत सुंदर लिखा है। आपके नौ ग्रंथ नवरत्न नाम से जाने जाते हैं, जिनमें से एक विशेष है विष्णु सहस्त्रनामा और भगवान विष्णु के प्रति आत्मसमर्पण के नियम। आपके विचारों को प्रकाशित करने वाली एक और अनोखी विचारधारा थी। आपने तिरस्कृत लोगों को गले लगाया, उनके अंधेरे जीवन में एक आशा का दीपक जलाया है। ये आशा का दीपक समानता का दीपक था। रामानुजाचार्य एक ऐसे महान व्यक्ति थे उस समय जबकि देश में छूत अछूत अनपढ़ जैसी बहुत सारे भेदभाव हो गए थे, मगर आपने साक्षर और अनपढ़, शासक और शासितों के बीच की खाई को पाट दिया था। तो है ना बहुत सारी बातें, अभी कहानी खत्म नहीं हुई है।
आइए आगे देखते हैं और क्या इंटरेस्टिंग बातें हैं। मैंने आपको बताया रामानुजाचार्य एक दार्शनिक थे, यानी कि एक फिलोसफर थे। आप एक संत, धर्मशास्त्री, समाज सुधारक और वेदांत के प्रमुख प्रतिपादक थे। सामाजिक व्यवस्था वास्तव में एक नैतिक आदेश या आचरण का नियम है। हमारे देश के लिए, हमारे समाज के लिए, उनके योगदान को सम्मानित करने के लिए उनकी इतनी बड़ी प्रतिमा का उद्घाटन किया जा रहा है, स्थापना की जा रही है। है ना सराहनीय? आपकी विचारधाराओं से चलिए थोड़ा अवगत होते हैं। रामानुजाचार्य जी कहते थे कि भगवान की नज़र में हम सभी उनके पुत्र हैं, इसलिए हम सभी समान हैं। सभी को मंदिर में प्रवेश करने का पूरा अधिकार है। भगवान की आराधना, पूजा, जप, तप करने का सभी को अधिकार है। शिक्षा का सबको समान अधिकार है। ऐसे महान विचार थे, जबकि उनका बाल्यकाल काफ़ी मुश्किलों से बीता था, बहुत एरी परेशानियों का सामना किया था, मगर सोच अच्छी थी। मन में ये विश्वास था, मन में ये इच्छा थी कि मैं अपने समाज के लिए कुछ करूँगा, मैं अपने देश के लिए कुछ करूँगा। तो किया उन्होंने एकदम अनोखा, जबकि हम उस समय छूत पात, जात पात जैसी बीमारियों से ग्रस्त थे। आपने हम सबको निरोग किया है। रामानुजाचार्य जी ने दूसरों के दुख को कम करने के लिए हमेशा तत्पर थे। उनके विचार में मन और कर्म की पवित्रता ही सर्वश्रेष्ठ थी। श्री वैष्णव परंपरा की सबसे महत्वपूर्ण प्रतिपादकों के रूप में दुनिया भर में आपका नाम जाना जाता है। साथ ही ये कहते हुए दुख होता है और अफसोस होता है कि ऐसे महान व्यक्ति को हमारे हिंदुस्तान में हमारे बच्चे नहीं जानते थे। मैंने आपको बताया पहले गुरुकुल का ज़माना था। आपने यादव प्रकाश नामक गुरु से शिक्षा ली और इनके प्रश्नों से इनके गुरु कभी-कभी काफ़ी परेशान हो जाते थे। और जब रामानुजाचार्य इनकी ही व्याख्या को अपने शब्दों में बताते थे तो वाकई वो हतप्रभ हो जाते थे, आश्चर्यचकित हो जाते थे उनकी विवेचनाओं को सुन करके। और अंत में यादव प्रकाश जी अपने शिष्य के ही शिष्य बन गए। कहते हैं गुरु गुड़ रह गए, शिष्य चीनी बन गए। ये कथन यहाँ पर एकदम सत्य सिद्ध होता है। मैंने आपको बताया रामानुजाचार्य जी के दिल में अपने समाज का उत्थान करने का भूत सवार था। उनके अंदर ये इच्छा थी कि मैं सबका भला कर दूं। इस विषय पर आपको एक बहुत मज़ेदार वाक्य बताना चाहूँगी। रामानुजाचार्य जी के मन में था दीक्षा लेने की बहुत इच्छा थी। रामानुजाचार्य जी के मन में गोष्ठी पूर्व गुरु से दीक्षा लेने की बहुत इच्छा थी। आपको उन्होंने 18 बार वापस किया, 18 बार लौटा दिया, ये कह करके कि तुम इस योग्य नहीं हो। 19वीं बार जब दीक्षा दी, उसके साथ ढेर सारी हिदायतें दी, ढेर सारे नियम कानून भी बताए। और जानते हैं दीक्षा क्या दी थी? विष्णु सहस्रनामा का एक मंत्र, और कहा इस मंत्र को कभी भी किसी के सामने मत बोलना, यह मंत्र बहुत शुद्ध है, पवित्र है, इसकी महानता को कोई नहीं समझेगा और जो इसको एक बार सुन लेगा निश्चय ही उसे मुक्ति मिल जाएगी, विष्णु भगवान के चरणों में उसे स्थान मिल जाएगा। रामानुजाचार्य बड़े ध्यान से सारी बातें सुनते रहे। उनके मन में तो भूत था, मैं अपने समाज का उद्धार करूंगा, मैं सबका भला करूंगा। अपने गुरु की सारी हिदायतों को बड़े शांत मन से सुनते रहे और फिर जल्दी से मंदिर की छत पे चढ़ गए और वहां जाकर के जोर जोर से मंत्र का उच्चारण करने लगे।
ओम नमो नारायणाय, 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 ओम नमो नारायणाय।
जानते हैं क्यों? क्योंकि उनके मन में था कि अगर मेरे मंत्रोच्चारण से लाखों हजारों करोड़ों लोगों का भला होता है तो इससे अच्छी क्या बात हो सकती है। जब उनके गुरु ने देखा, यानी कि गोष्ठी पूर्व जी ने, बहुत ही नाराज हुए, बहुत ही नाराज हुए और उन्हें श्राप दे दिया, तुम नरक में जाओगे। इस बात पर रामानुजाचार्य जी ने मुस्कुरा कर कहा, अगर हमारे एक मंत्र के उच्चारण से इतने लोगों का भला होता है तो मुझे बड़ी खुशी खुशी से नरक में जाना स्वीकार है। उनके मुंह से ये शब्दों को सुनकर उनके गुरु आश्चर्यचकित हो गए। उन्हें इसकी अपेक्षा नहीं थी। उनके मन में तो कहीं आशा थी कि रामानुजाचार्य जी आएंगे और उनके पांव पकड़ लेंगे, क्षमा कर दीजिए, मैं दोबारा नहीं करूंगा।
मगर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। देशभक्ति, समाज सेवा की इस चिंगारी ने उनके गुरु को भी प्रसन्न कर दिया और फिर उन्होंने आशीर्वाद दिया, प्रसन्न रहो, खुश रहो, अपने देश का भला करो, अपने समाज का भला करो। तो ऐसे थे रामानुजाचार्य जी। कहते हैं ना कि सोना आग में तपता है तभी निखरता है। अपने बचपन की ढेर सारी परेशानियों के साथ तपे थे, तब निखरे। और हाँ, एक और इम्पोर्टेंट बात मैं अपने सभी बच्चों से कहना चाहूँगी, ऐसा नहीं होता कि आपकी मेहनत रंग नहीं लाती। कभी-कभी थोड़ा सा वक्त निकल जाता है, कभी-कभी थोड़ा सा ज़्यादा वक्त लग जाता है, मगर आपकी मेहनत ज़रूर रंग दिखाती है। तो मेहनत करते रहिए अच्छी सोच के साथ, सफलताएं आपके कदम ज़रूर चूमेंगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और हमें पूरी उम्मीद है कि हमारे बच्चों को सोचने के लिए कुछ तो नया मिला होगा। अगर आपको अच्छा लगा तो ज़रूर अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। और हाँ, एक और इम्पॉर्टेंट बात, ये तो आपका फेवरेट चैनल है, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और एक लाइक तो बनता है। Thank you so much.